हेलो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G42 Android Mobile Phone में आप Screen Locking Sound Setting को आप Enable कैसे कर सकते हैं और यह Setting जो है Enable करने के बाद कैसे काम करती है आज की इस वीडियो में आपको ये बताने जारा हूँ तो चलिए हैं आपर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने फोन में Setting पेज ओपन कर लेना है Setting पेज ओपन कर लेंगे तो आपको नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको Sound का ये Option देखने को मिलेगा इससे Select कर लेना है इसके बाद आपको Sound के इस पेज में नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको Screen Locking Sound का ये Option दिखाई देगा इसके सामने वाले बटन को आपको Select करके इस Setting को Enable कर लेना है अब ये सेटिंग जो है Screen Locking Sound Settings इनेबल हो चुकी है अब ये इनेबल होने के बाद काम कैसे करती है मैं आपको ये बता देता हूँ जब भी आप अपने मॉयल फोन का Screen Lock करेंगे पावर बटन एक बार दबा के Screen Lock करेंगे तो एक Sound Create होगा मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरीके का तो इस तरीके से जो है Sound Create होथा और जब मैं अपना Screen को Unlock करूँगा ये देखे Screen को Unlock किया तब भी Sound Create किया तो ये इस तरीके से Screen Locking Sound का इनेबल करने पर काम ऐसे करती है एक हलका सा Sound आएगा थोड़ा सा लेकिंग जो है Sound Create जरूर होगा तो आप इस सेटिंग को जो है अपने Mobile Phone में कैसे ढूंड सकते है shortcut तरीके से ये भी मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ तो यहाँ पर आपको करना है कि सबसे पहले तो आपको अपने फोन में माइनस का ठीक है तो यहाँ पर जो है जैसा लिखा हुआ होता है वैसा ही लिखना है ठीक है तो यहाँ पर जो है स्क्रीन लॉकिंग साउंड का नीची की साइड में option शो हो जाएगा तो इससे आपको